अगर आप चाहते हैं कि आपके घर पर ज्यादा गेस्ट आएं तो उसके लिए जरूरी है कि आपके घर का एड्रेस ठीक हो। वैसे ही जब भी आप चाहते हैं कि आपकी वेबसाइट टॉप पर रैंक करे या फिर उस पर ज्यादा ट्रैफिक आए, तो उसके लिए सबसे पहले हम अपनी वेबसाइट का एड्रेस ठीक करते हैं, यानी उस वेबसाइट का यूआरएल ठीक करते हैं। तो ऑन पेज SEO का फर्स्ट स्टेप जो हमें फॉलो करना चाहिए वो ये है कि हर एक वेब पेज का हमें जो यूआरएल है यानी उसका जो एड्रेस है उसे ऑप्टिमाइज करना पड़ेगा। तो यूआरएल क्या होता है, ऑप्टिमाइज क्यों करना चाहिए और आखिर उसे ऑप्टिमाइज हम करेंगे कैसे, ये हम जानेंगे आज की इस एक वीडियो में। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So जैसा मैंने बताया, आज हम बात करने वाले हैं हमारे ऑन पेज SEO के एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट की जब भी हम ऑन पेज SEO कर रहे हैं तो उसमें सबसे पहले हमारी जो वेबसाइट पर वेब पेजेस हैं उनके यूआरएल को ऑप्टिमाइज़ करना। जो भी अभी तक हमने कीवर्ड रिसर्च करी है उन्हीं कीवर्ड्स का हम यूज़ करके हमारे यूआरएल्स को ऑप्टिमाइज़ करेंगे। ऑप्टिमाइजेशन जानने से पहले पहले आखिर जानते हैं कि यूआरएल होते क्या हैं और आखिर इनको ऑप्टिमाइज़ करना क्यों ज़रूरी है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं कोई भी कीवर्ड टाइप करती हूँ जिससे मुझे कुछ रिजल्ट्स दिखें, जैसे कि मैंने टाइप किया बाय फर्नीचर ऑनलाइन, ठीक है। मैंने ये एक सिंपल सा कीवर्ड मैंने टाइप किया। यहाँ पर आप देखेंगे तो मुझे ये तो कुछ एड्स दिख रही हैं। एक बार मैं स्क्रॉल डाउन कर देती हूँ और ये एड्स ख़त्म हुई तो ये फिर मेरी जो ऑर्गेनिक जो मेरा सर्च आ रहा है वो आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर आप स्क्रॉल अप करेंगे तो ये देखिए, ये जैसे मेरी फर्स्ट वेबसाइट आ रही है ऑर्गेनिक रिजल्ट्स में। सो, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो पार्ट है, लाइक जैसे ये मेरी एक वेब पेज यहाँ पर आ रहा है, ये एक वेब पेज आ रहा है, ये एक वेब पेज आ रहा है, ये एक वेब पेज आ रहा है, ठीक है। अब मैं इसको जैसे ओपन करती हूँ, जैसे मैंने ये एक जो पर्टिकुलर पेपरफ्राई डॉट कॉम ये जो मेरा वेबसाइट है इसको मैंने ऑन किया, इसका पर्टिकुलर एक पेज खुला है। उस पेज का नाम क्या है, उस पेज का यूआरएल अगर मैं देखती हूँ तो ये देखिए आप, ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पर ऊपर, ये मेरा यूआरएल है। अब ये यूआरएल कैसा है कि नॉर्मली ये तो हमारा एच टी टी पी एस हो गया, then W W dot Pepperfry dot com and slash then furniture dot H T M L. H T M L तो वो हमारे सर्वर की वजह से आया है, अदरवाइज ये मेरा जो है बेसिकली यूआरएल है, ठीक है। इसको मैं एक बार यहाँ पर कॉपी कर देती हूँ तो ये मेरा प्रॉपर यूआरएल हो गया। यूआरएल में जो आपका डोमेन नेम होता है that is Pepperfry dot com, ये मेरा डोमेन नेम है। इसके आगे का जो एक्सटेंशन होता है इसे हम स्लग कहते हैं, या फिर आप कह लीजिए कि यूआरएल का जो एंडिंग पार्ट होता है ये। अब हमें देखिए डोमेन नेम तो हम ऑप्टिमाइज कर नहीं सकते, ऑब्वियस सी बात है, बेसिक सी चीज़ है कि डोमेन नेम को हम ऑप्टिमाइज नहीं कर सकते। डोमेन नेम आपने खरीदा है, ठीक है, ऑब्वियसली आपका ब्रांड नेम है वो, तो उसको हम कुछ भी चेंज नहीं कर सकते। लेकिन ये वाला जो पार्ट है ना, मतलब डोमेन नेम के बाद वाला जो पार्ट है उसे हम चेंज कर सकते हैं, इसे हम कहते हैं स्लग, ठीक है। तो स्लग को हम ऑप्टिमाइज करेंगे, कैसे करेंगे ये जानते हैं, ठीक है। सो आई होप अब आपको ये जो है यूआरएल का थोड़ा सा पता चल गया होगा। तो ये यहाँ पर जो दिख रहा है ये यूआरएल है। अब जैसे ये होम पेज है तो होम पेज का सिंपली डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट जो भी आपका डोमेन नेम है डॉट कॉम ही आ रहा है।
उसके अलावा ये होम टाउन करके तो आगे फर्नीचर आ रहा है। फिर उसके बाद में अब आप ये देखेंगे यहाँ पर ये यूआरएल, तो इसमें देखिए तो यहाँ पर आइकिया, आइकिया एक मतलब जो हमारा ब्रांड नेम है, ब्रांड नेम के बाद में कुछ और चीज़ें आ रही हैं जैसे कैट, फर्नीचर। तो अब इसको हमें ऑप्टिमाइज करना पड़ेगा, ठीक है। उसके साथ ही ये देखिए यहाँ पर हमारे यूआरएल्स हैं। जैसे मैं एक और यहाँ पर कीवर्ड टाइप कर लेती हूँ, that is construction company in India मैं टाइप कर लेती हूँ, ठीक है। यहाँ पर तो ये मेरी लोकल लिस्टिंग आ रही है। उसके बाद में आप देखेंगे तो ये मेरी ब्लॉगिंग एक वेबसाइट है और यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है that is in dot compass dot com, ये तो हमारा बेसिकली एक डोमेन नेम हो गया। उसके बाद में हमारे ये यूआरएल आ रहा है। अब देखेंगे तो यूआरएल यहाँ पर कट हो रहा है, तो ये कट ना हो इसके लिए भी हम कुछ चीज़ें ध्यान रखेंगे। ये देखिए ये प्रॉपर यूआरएल है। अब यूआरएल को हम क्यों ऑप्टिमाइज कर रहे हैं, देखिए जैसा मैं आपको बता चुकी हूँ कीवर्ड प्रोमिनेंस वाला प्रिंसिपल, अगर आपने वो नहीं देखा तो वीडियो आपको मिल जाएगी। प्रीवियसली ही ये वीडियो आई थी जहाँ पर मैंने आपको कीवर्ड प्रोमिनेंस के बारे में बताया था कि वो क्या होता है। कीवर्ड प्रोमिनेंस मतलब हम टॉप पर हमारे कीवर्ड्स को रखेंगे जब हमारे सोर्स कोड में, तो उस पर्टिकुलर कीवर्ड पर हमारी वेबसाइट के रैंक होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। सो इसीलिए हमें इसको ऑप्टिमाइज करना पड़ता है। और सबसे बड़ी बात कि जब भी हमारे सर्च पर हम कुछ भी टाइप कर रहे हैं, यानी सर्च इंजन रिजल्ट पेज पर कुछ भी जो हमारे रिजल्ट्स आ रहे हैं उसमें सबसे पहले जो उस वेबसाइट का दिख रहा है वो हमें यूआरएल दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद में इसे हम टाइटल कहते हैं, इसकी भी मैं बात करूंगी, लेकिन आज की इस वीडियो में पर्टिकुलरली मैं बात करने वाली हूँ यूआरएल पे, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं कि यूआरएल को ऑप्टिमाइज करते टाइम अगर हमें SEO-Friendly बनाना है और हम चाहते हैं किसी पर्टिकुलर कीवर्ड पर हमारी वेबसाइट की रैंकिंग आए, तो उसके लिए हमें क्या चीज़ें ध्यान रखनी पड़ती हैं ये देख लेते हैं। सबसे पहले ये मैंने कुछ जो कीवर्ड्स हमने लास्ट वीडियोस में निकाले थे, ये कुछ कीवर्ड्स हैं जो मैंने येलो मार्क किए हैं, वो मेरे मेन कीवर्ड्स हैं। और इनमें भी ना मैं क्या करती हूँ, प्राइमरी और सेकेंडरी कीवर्ड जैसे मैंने आपको बताया था, प्राइमरी कीवर्ड मतलब एक ही मेरा कीवर्ड होगा, मोस्टली मैं एक ही रखती हूँ, आप चाहें तो दो भी रख सकते हैं। तो ये जो ऑरेंजिश है ये मेरा प्राइमरी कीवर्ड हो गया एंड उसके बाद में ये जो येलो वाले हैं ये मेरे सेकेंडरी कीवर्ड्स हैं, ठीक है। प्राइमरी कीवर्ड मतलब जो मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैं एक काम करती हूँ, ये वाला जो मेरा पर्टिकुलर कीवर्ड है ना इसको मैं प्राइमरी कर देती हूँ क्योंकि ये मेरे को ज़्यादा इफेक्टिव लग रहा है। देखिए इसमें कॉम्पिटिशन कम है, ठीक है, लेकिन इन दोनों की वॉल्यूम बराबर है, तो इसीलिए मैं कम कॉम्पिटिशन वाले को प्राइमरी रखूंगी। तो ये जो ऑरेंज वाला है ना ये मेरा प्राइमरी कीवर्ड हो गया, इसके आगे मैं पी लगा देती हूँ, ठीक है। और बाकी उसके अलावा ये सभी के सभी मेरे सेकेंडरी कीवर्ड्स हो गए, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर पुट कर दिया, ओके जी। तो ये मेरा प्राइमरी कीवर्ड है। अब हम यहाँ पर बात कर रहे थे कि यूआरएल जब भी आपको किसी वेब पेज का ऑप्टिमाइज करना है तो क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी है। सबसे पहली चीज़, जो आपका प्राइमरी कीवर्ड है, यानी जितने भी हमने कीवर्ड्स फाइंड आउट किए हैं उसमें हमने जैसे किसी एक को प्राइमरी कीवर्ड पुट किया, तो उस प्राइमरी कीवर्ड को आपको अपने यूआरएल में पुट करना है। क्योंकि जैसा कि मैं बता चुकी हूँ प्रोमिनेंस वाले प्रिंसिपल के टाइम कि जितना हाइट पर यानी जितने सबसे ऊपर जो आपका कीवर्ड रहेगा आपके सोर्स कोड में या फिर मैं कहूँ आपके सर्च पर, उसके रैंक होने के चांसेस बढ़ेंगे। तो आपका जो प्राइमरी यानी जो मेन कीवर्ड है उसे हम यूआरएल में पुट करेंगे क्योंकि सबसे पहले सर्च पर आपका यूआरएल ही दिखेगा।
उसके अलावा जब भी अगर मान लीजिए जैसे मैंने हाउस कीपिंग की बात की, हाउस कीपिंग इन दिल्ली, तो हाउस कीपिंग इन दिल्ली इनको अब हमें स्पेस से हम सेपरेट नहीं कर सकते, यूआरएल में स्पेस नहीं आता, तो इसीलिए यूआरएल में आपको सिर्फ और सिर्फ हाइफन यूज करना है, आपको अंडरस्कोर्स या फिर कॉमा या फिर स्लैश ये चीज़ें यूज नहीं करनी है। हाइफन्स अगर आप यूज करते हैं, जैसे मैंने हाउस कीपिंग दिल्ली ये मेरे को लिखना है तो मैं हाइफन्स लगाऊंगी तो वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव दिखेगा और कोई भी उसे ईजिली पढ़ सकता है। बहुत ज़्यादा लंबा आपका यूआरएल नहीं होना चाहिए, तो लेंथ का बिल्कुल आपको ध्यान रखना है और शॉर्ट हो और बहुत ही ज़्यादा प्रिसाइज हो। प्रिसाइज मतलब कम शब्दों में आप बिल्कुल कह सकते हैं शो कर दे कि आपकी वेब पेज पर किस तरह का कंटेंट पड़ा है, क्या है इस वेब पेज पर। तो शॉर्ट और प्रिसाइज आपका यूआरएल होना चाहिए। हमेशा अपने यूआरएल में आप लोअर केस लेटर्स का यूज़ कीजिए, कभी भी अपर केस यानी जो हमारे कहते हैं ना बड़ी एबीसीडी वो यूज़ नहीं करनी है, आपको लोअर केसेस यूज़ करने हैं। उसी के साथ ही कोई भी प्रपोजिशंस या फिर कोई भी आर्टिकल्स आपको यूज़ नहीं करने हैं, जैसे A N the in at, इसका भी आप यूज ना करें, ठीक है। सिर्फ जो आपके मेन कीवर्ड्स, कीवर्ड्स में से भी जो मेन वर्ड्स है ना उनको आप यूज करें। तो अभी हम एग्जाम्पल देख लेते हैं कि किस तरह से जो अभी हमने कीवर्ड रिसर्च की है उसके अकॉर्डिंग हम यूआरएल्स को ऑप्टिमाइज करेंगे। जैसे अब आप देखिए कि ये मेरा मेन कीवर्ड है, मतलब मेरा प्राइमरी कीवर्ड है, तो मैं इसको डेफिनेटली यूज़ करने वाली हूँ। तो एक बार मैं इसको कॉपी कर लेती हूँ और नोट पैड पे मैं आपको अपना यूआरएल जो है शो करती हूँ। उससे पहले एक काम करते हैं, कोई वेबसाइट अपन ओपन कर लेते हैं, ठीक है जी। तो ये मैंने एक सैम्पल वेबसाइट है, ठीक है, मेस्कॉप इसका नाम है। तो मेस्कॉप का ये वाला एक पेज है जहाँ पर बेसिकली ये हाउस कीपिंग सर्विसेज या हाउस क्लीनिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो अब इसका जो करंट यूआरएल है, अगर मैं इसको ओपन करती हूँ तो ये पर्टिकुलरली मेरा यूआरएल है, इसको मैं कॉपी कर लेती हूँ और इसी को ही मैं अपने कीवर्ड के अकॉर्डिंग ऑप्टिमाइज करूंगी, ठीक है। सो मैं इसको यहाँ पर पुट कर लेती हूँ कि ये है मेरा करंट यूआरएल, मतलब अभी जो मेरी वेबसाइट पर यूआरएल इस पेज पर लगा हुआ है वो ये है, ठीक है। तो मैं SEO रिपोर्ट में मैं यही लिखूंगी कि रिकमेंडेड या फिर सजेस्टेड यूआरएल। तो सजेस्टेड यूआरएल मैं क्या करती हूँ, मैं इसी यूआरएल को एक बार कॉपी कर देती हूँ, ठीक है। तो सजेस्टेड यूआरएल मैं थोड़ा सा इस तरह से लिखूंगी कि डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट, ये मैस्कॉफ सर्विस है, तो ये तो मेरा डोमेन नेम है, इसको मैं चेंज नहीं कर सकती, लेकिन ये जो पीछे वाला हमारा स्लग है इसको मैं डेफिनेटली चेंज कर सकती हूँ। तो अब यहाँ पर मैं यूज़ लूँगी मेरे कीवर्ड का, कीवर्ड मेरा जो प्राइमरी कीवर्ड मुझे इसमें यूज़ करना है, तो house keeping services in Delhi ये मेरा प्राइमरी कीवर्ड है, इसको मैं कॉपी कर लेती हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर देती हूँ। एक बार देखिए स्पेसेस जो हैं यूआरएल में काउंट नहीं होते हैं, मैं बता चुकी हूँ, और मैं यहाँ से इन भी हटा देती हूँ, ठीक है। अब मैंने जैसे आपको बताया कि मैं हाइफन यहाँ पर यूज़ करूँगी, तो ये देखिए सिंपली मैंने यहाँ पर क्या किया, एच टी टी पी जो मेरा W W dot Mescop services dot in slash आया और ये मेरा स्लग आ गया। स्लग आप थोड़ा सा फोकस करेंगे इस पर, तो मैंने यहाँ पर सिंपली क्या लिखा है, house keeping services in Delhi, और इसमें मेरा जो प्राइमरी कीवर्ड है वो आ चुका है। और आप देखेंगे कि जितना भी जो मेरा यूआरएल है वो सब के सब लोअर केसेस में है, ठीक है, वही आपको रखना है। और यहाँ पर हमारा प्राइमरी कीवर्ड आ गया है, हाइफन मैंने यूज़ किया है और कोई कैरेक्टर मैंने यूज़ नहीं किया है, ठीक है। सो ये यहाँ पर मेरा एक सजेस्टेड यूआरएल होगा। अब इसी तरीके से आपको अपनी वेबसाइट पर जितने भी जो पेजेस हैं उन सब के यूआरएल को ऑप्टिमाइज करना पड़ेगा। उसी के साथ ही अगर आपका कोई कॉन्टेक्ट अस का पेज है, सर्विसेज का पेज है, तो ऐसे में आप वहाँ पर अबाउट अस या सर्विसेज या कॉन्टेक्ट अस ये भी वर्ड्स लिख सकते हैं साथ में। और आप यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करेंगे तो ये काफ़ी शॉर्ट मैंने यूआरएल लिया है, आपको भी यही करना है क्योंकि जैसा अभी हमने देखा कई सारे यूआरएल्स ऐसे थे जो कि कट हो रहे थे बीच में, तो वो हमारे साथ ना हो इसलिए हम जो हमारे यूआरएल्स होंगे उनको शॉर्ट एंड प्रिसाइज रखेंगे। अब चलिए, अगर हमारी कोडिंग में वेबसाइट है तो ये हम रिकमेंड कर देंगे, हमारी SEO रिपोर्ट में डाल देंगे कि ये चेंज करने के लिए हमारे डेवलपर को बोल देंगे। लेकिन अगर आपकी वर्डप्रेस वेबसाइट है तो उसमें आप कैसे कर सकते हैं, जल्दी से देख लेते हैं, ठीक है। तो इसके लिए मैं आ जाती हूँ वर्डप्रेस पर। तो ये देखिए, ये मैं वर्डप्रेस पर आ चुकी हूँ। वर्डप्रेस में जिस भी पेज का आपको यूआरएल ऑप्टिमाइज़ करना है हम जाएंगे उस पेजेस पर। तो पेजेस पे मैंने ऑल पेजेस में आ गई हूँ। अब जैसे फॉर एग्जांपल लेट्स से ये एक्स वाई जेड मेरे नाम का एक पेज है, ठीक है। मैंने सिर्फ एक रैंडमली पेज बनाया है जिससे मैं आपको दिखा सकूँ, ठीक है। इस पेज को मैंने कर लेना है ओपन, ठीक है। ये पेज ओपन हो गया। अभी आपको हो सकता है कि थोड़ा सा इसका इंटरफेस डिफरेंट लग रहा हो क्योंकि मेरे कई सारे प्लगइन्स इंस्टॉल्ड हैं, ठीक है। तो इसीलिए आपको थोड़ा सा हो सकता है अलग लग रहा हो, लेकिन जैसे अभी आपको नॉर्मली डैशबोर्ड पर आना है, वहाँ पे ऑल पेजेस में जाना है और जिस भी पेज का आपको यूआरएल ऑप्टिमाइज करना है उसको ओपन करना है। और फिर ये जो सेटिंग्स वाला ऑप्शन है इस पर हम करेंगे क्लिक। सेटिंग्स में ये जो पेज वाला ऑप्शन है तो मैं इसमें स्क्रॉल डाउन करूंगी और आपको सर्च करना है परमालिंक, ठीक है। ये देखिए परमालिंक आप देख रहे हैं, तो जो मेरा आगे का डोमेन नेम है वो तो चेंज नहीं होगा, लेकिन मैं जो स्लग है यानी डोमेन नेम के बाद वाला पार्ट वो यहाँ पर ऑप्टिमाइज कर सकती हूँ। तो एग्जाम्पल जैसे मैं ले लेती हूँ कि यही मेरा पेज का यूआरएल है, तो मैं इसको यहाँ पर एज इट इज जो स्लग वाला पार्ट है, स्लग वाला पार्ट ये यहाँ से होगा, डॉट इन या डॉट कॉम के बाद में जो पार्ट होता है यूआरएल में उसे हम स्लग कहते हैं। तो स्लग को मैंने किया कॉपी और यहाँ पर मैं इसको कर दूंगी पेस्ट, ठीक है। सो मेरा स्लग ये हो गया, ठीक है। सो ये देखेंगे तो जैसे अभी मेरा इसका ज्ञानम मतलब एक मैंने सैंपल वेबसाइट यहाँ पर ली हुई है, तो उसको पहले मैं आपको सारी प्रैक्टिस करके बताऊंगी। तो ये आप देखेंगे तो इस तरह से मेरा ये पेज दिखने वाला है, ठीक है। तो अब मैं इसको यहाँ पर सिंपली ये करने के बाद मैं कर दूंगी अपडेट, ठीक है। अपडेट मैंने कर दिया। अब चलिए मैं एक बार आपको वापस से ये पेज जो है पर्टिकुलर खोल के ओपन करके बता देती हूँ, ठीक है। तो ये देखिए ये मेरी यहाँ पर वेबसाइट है। वेबसाइट पर ये एक्स वाई जेड हमारा पेज था जिसको मैंने चेंज किया है, ये देख सकते हैं आप। इसको मैं ओपन करूंगी, ठीक है। ओपन किया, अब देखिए इसका यूआरएल जो है ये चेंज हो चुका है। जो मैंने वहां पर यूआरएल पुट किया था वो यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। ज्ञानम डॉट कॉम यानी मेरा जो डोमेन नेम है, उसके बाद में हाउस कीपिंग सर्विसेज दिल्ली, ये मैंने जो भी वहां पर यूआरएल किया था वो अपडेट हो चुका है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट पर अपना यूआरएल यानी अपने स्लग को, परमालिंक को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने देखा कि कैसे आप अपनी वेब पेजेस का यूआरएल चेंज करके उसे ऑप्टिमाइज करके SEO फ्रेंडली बना सकते हो। और ये एक फैक्टर है जो कि डेफिनेटली कंसिडर होता है जब भी आपकी वेबसाइट की रैंकिंग डिसाइड होती है। तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी स्टेप है। आने वाली वीडियोस में हम और भी कई फैक्टर्स की बात करेंगे, तो इसीलिए WsCube Tech को सब्सक्राइब करके रखिए जिससे इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस आपसे मिस ना हो। और ये हमारा कंप्लीट कोर्स चल रहा है, complete SEO course, so make sure आप एक भी वीडियो इसकी मिस ना करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल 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 भी मत भूलिएगा। साथ ही कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो। Thank you so much.